हलो एवरीवन, वेलकम ओन माई ट्यूब चैनल में इस व्यूडियो में बताने वाला हूँ AYM Centax Limited Company के बारे में जिसकी कीमत 102 रुपे है और आज के दिन मार्केट में 3% की तेजी देखने को मिली 5 दिन में 2% की negative return दिये, 1 महिने में 10% की negative return, 6 महिने में 109% की return ये टूडेट में 155% की return, 1 साल में 280% की return, 5 सालों में 32% की return और maximum returns के बात करें तो कंपने ने 19% की negative return दिये, तो क्या इस stock को हमें खरीदना चाहिए या avoid करना चाहिए जैसा कि इस stock की कीमत 8 में 2020 को 15 रुपे देखने को मिली थी, 15 रुपे से बढ़कर ये 102 रुपे का हो गया तो क्या इस stock में और भी तेजी हो सकती है, या इस stock को हमें long term खरीदना चाहिए ये avoid करना चाहिए स्टार्ट करते हैं, इसके fundamental analysis तो जैसा कि हम देखते हैं कि companies का जो work है, ये companies वियांस leading में काम करती है और इसका market capitalization 512 करोड का है, current price 102 रुपे का low एक 25 रुपे का बनाया था, high 123 रुपे का, stock का भी 89.83 है, dividend 00, ROC 9%, ROE 4%, face value 10 रुपे की debt equity point 62 है, companies की quarterly results की बात करें, तो companies की quarterly results यहां positive देखने को हमें मिले, companies को यहां continuous profit हो रहा है, जैसा कि आप यहां देखते हूँ, companies को continuous 13 करोड का profit हुआ, year on year basis पे देखें तो companies का year on year basis पे profit बढ़ता हुआ है, नजर आ रहा है, 52 करोड का profit company को, और यहां पे results के बात करें, तो companies क जो results है, वो भी यहां पे continuous बढ़ते हुए हैं, और यहां पे आप देखते हूँ, कि companies का जो share capital उसमें भी हमें काफी तेजी देखने को मिली है, companies अपना borrowings यहां धीरे-धीरे कम कर रही है, जैसा कि, इस में पिछले quarter के results में देखें हैं, तो companies को 236 करोड के results बढ़ते हैं, और थोड़ा कम investment करना होगा, आपको स्रिफ only 1000 से 2000 जितना आपका risk ले सकते हो इस stock में, उतना ही आपको invest करना है, अगर आप उससे जादा invest करते हो, तो आप बुरी तरह फस भी सकते हो, तो जी दोस्तों कम investment कीजिए, चाहे आप 500 invest ही कर सकते हो, जादा invest नहीं करना, अगर आ आप इसे avoid भी कर सकते हो, यह आपका decision होगा, वीडियो को like कीजिए, चैनल को subscribe, share कीजिए, ऐसी information के लिए, thank you दोस्तों